ये चीज़ मैंने अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब जो सूजी का बाकी बचा हुआ घोल था वो इसके ऊपर हम डाल देंगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का स्टफ childa. इसके लिए मैंने लिया है दो कप सूजी, एक कप मैंने बॉल में डाला है, ये एक कप और हम लेंगे। साथ में लेंगे प्याज एक बारीक कटा हुआ, तीन उबले हुए आलू, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, दरदरा पिसा हुआ धनिया, इनो, चीज लेंगे हम, अमचूर, नमक, लाल मिर्ची, हल्दी और गरम मसाला, और पानी लेंगे हम घोल तैयार करने के लिए। साथ ही इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सूजी का childa बनाने के लिए सबसे पहले हम घोल तैयार कर लेते हैं। सूजी में हम मिलाएंगे थोड़ा सा नमक, इसको अच्छे से सूजी में मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। पानी हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही हम ऐड करेंगे। ये सूजी का घोल बनके तैयार हो गया है। इतना गाढ़ा घोल हमको चाहिए होगा। इसमें लगभग सवा कप जितना पानी लगा है। इसको अब हम दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे जब तक हम आलू का मिक्स तैयार कर लेते हैं। मसाला बनाने के लिए पैन में मैंने दो टीस्पून ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो गया है। अब सबसे पहले इसमें हम जीरा डालेंगे, थोड़ा सा चलाएंगे इसको। अब इसमें डालेंगे प्याज और साथ-साथ ही डालेंगे हरी मिर्ची। इसको लगभग एक से दो मिनट तक लाल होने तक भुनेंगे। प्याज भुन गए हैं। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। दरदरा पिसा हुआ धनिया, नमक वन फोर्थ टीस्पून, नमक स्वाद के अनुसार आप लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं। हल्दी वन फोर्थ टीस्पून, लाल मिर्ची हाफ टी स्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये जो बॉयल आलू है इसको हाथों से इस तरह से मैश करके इसमें मिक्स करेंगे।
ये सभी आलू मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब इसको मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे अमचूर। अमचूर मैंने आधा चम्मच डाला है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस को बंद कर देंगे। अब इस मसाले को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये मसाले को मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब इस मसाले में से थोड़ा सा हम पोर्शन लेंगे और उसकी इस तरह से बॉल बना के छोटी छोटी टिक्कियाँ बनाएंगे। ज़्यादा छोटी ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, मीडियम साइज की हम इसकी बनाएंगे इस तरह से। ये टिक्कियाँ मैंने बनाकर तैयार कर ली है। अब हम सूजी का जो हमने घोल बनाया था उसको चेक कर लेते हैं। सूजी अच्छे से फूल गई है। इसको थोड़ा सा हिलाएंगे हम। सूजी को लगभग एक मिनट तक मैंने इस तरह से चलाया है और ये इस तरह का घोल हमारा तैयार हुआ है। ये घोल हमारा तैयार है। अब इसमें हम इनो मिलाएंगे लगभग आधा टीस्पून। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मिक्स हो गया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई में मैंने एक टीस्पून ऑयल डाला है। ऑयल गरम हो गया है। अब ये जो सूजी का घोल हमने तैयार किया था ये इसमें हम डालेंगे। पूरा नहीं डालना है हमको। सूजी का आधा मिक्स मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको हम ढक के पकने के लिए छोड़ेंगे लगभग एक मिनट तक। इसको हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए नीचे से थोड़ा थोड़ा पक गया है। अब इसमें हमने जो टिकिया बनाई थी ये इस तरह से रखेंगे। ये सभी टिकिया मैंने इसके ऊपर रख दी है। अब इसके ऊपर हम चीज स्प्रेड करेंगे। ये चीज मैंने अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब जो सूजी का बाकी बचा हुआ घोल था वो इसके ऊपर हम डाल देंगे। बचा हुआ सारा घोल मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। अब हम इसको ढक देंगे और लगभग तीन से चार मिनट पकने देंगे। ये सब हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे ही करना है। लगभग चार मिनट हो गए हैं, हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए नीचे से पक गया है, ये आराम से हिल रहा है। अब इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा ऑयल ग्रीस करेंगे। ऑयल ग्रीस कर दिया है। अब इसको हम टर्न करेंगे।
इसको हमने टर्न कर दिया है। अब हम इसको दूसरी साइड से भी पकने देंगे। इसको इस तरह से वापस से ढक देंगे हम लगभग तीन मिनट के लिए। लगभग चार पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसको हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये अच्छे से घूम रहा है, मतलब ये नीचे से भी कुक हो गया है। अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब इसको हम कट कर लेते हैं। ये मैंने कट कर लिए हैं। ये देखिए कितना अच्छा स्टफ इसमें है और बहुत ही चीज़ी ये बना है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.